नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। साथियों, आज हम मनोविज्ञान का टेस्ट नंबर 58, अट्ठावनवा टेस्ट हल करने वाले हैं। अप्लाइड क्वेश्चन बहुत ही अच्छे और शानदार क्वेश्चन व्याख्या सहित हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर इसके पहले के आपको सत्तावन टेस्ट देखने हैं तो इस वीडियो के लास्ट में आपको एंड स्क्रीन में ये सत्तावन टेस्ट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी और प्लेलिस्ट में जाकर वैसे भी आप देख सकते हो। अगर वहाँ नहीं मिलती है तो लास्ट में यहाँ पर मैं प्लेलिस्ट लगा दूंगा, उसमें सत्तावन टेस्ट आपको मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं। दोनों लेवल के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी, चाहे कोई से भी शिक्षक भर्ती हो। प्रश्न नंबर एक आपके आता है, विकास कैसा परिवर्तन है? पहला विकल्प है गुणात्मक, दूसरा है रचनात्मक, तीसरा है मात्रात्मक और चौथा है गणनात्मक। तो देखिए, विकास और एक और शब्द होता है वृद्धि। अब यहाँ पर बात की जा रही है विकास की, तो विकास होता है गुणात्मक परिवर्तन। गुणात्मक का मतलब क्या हुआ साथियों? जो हमारे अंदर विभिन्न प्रकार के कौशल है उनमें वृद्धि होना, ठीक है, गुणात्मक परिवर्तन वो कहलाएगा। मात्रात्मक परिवर्तन वृद्धि के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है, विकास को गिना नहीं जा सकता, मात्रात्मक रूप में नहीं होता है ये, इसलिए आपका यहाँ पर ये गुणात्मक वाला जो प्रथम विकल्प है यही राइट आंसर है प्रश्न नंबर एक में। प्रश्न नंबर दो पे आते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन उसके पहले थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं किस बारे में, reet exam के बारे में। देखिएगा, रीट का जो एग्ज़ाम है, कल ही न्यूज़ आई थी कि भाई आपके जून में ये घोषित किया जाएगा कि एग्ज़ाम कब होगा। तो जून में घोषित किया जाएगा, तो जून भी अब देखिए आज तीस मई है, तो कुछ एक एक कल या परसों के बाद में कभी भी आपके कल के बाद में मतलब कभी भी आपके reet exam की नई डेट आ सकती है। और नई डेट की अगर हम बात करें कि कब तक आ सकती है या कहाँ तक आपकी डेट जाएगी, तो साथियों जून में घोषित करेंगे तो अभी ई डब्ल्यू एस के फॉर्म भी भराएंगे, तो अर्थात ये है, ये फॉर्म भरने के बाद में प्रवेश पत्र वगैरह और अन्य जो प्रक्रियाएं हैं अनलॉकिंग के वगैरह, तो इन चीज़ों में टाइम लगने वाला है। तो जून पूरा निकलेगा, जुलाई पूरी निकलेगी, अगस्त के लास्ट में या सितंबर के पहले आपके एग्ज़ाम नहीं होने वाला है। अगस्त के लास्ट में या सितंबर के महीने में आपके एग्ज़ाम होने की पूरी पूरी संभावना है। देखिए प्रश्न नंबर दो पे आते हैं। आपको तैयारी अच्छे से स्टार्ट करनी है वापस, अगर आप तैयारी बंद कर चुके थे तो। प्रश्न नंबर दो, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा से संबंधित संवेग कौन सा है? भय, प्रेम, घृणा और आश्चर्य। तो देखिए मैकडूगल ने चौदह संवेग बताए हैं और चौदह ही मूल प्रवृत्तियाँ बताई है। प्रत्येक संवेग का संबंध किसी न किसी मूल प्रवृत्ति से इन्होंने जोड़ा है। तो यहाँ पर एक जो मूल प्रवृत्ति है जिज्ञासा, उसका संबंध आपके आश्चर्य संवेग से है। आश्चर्य का कैसे? जैसे मान लीजिए आप किसी चीज़ को देखते हो तो देखते ही अगर आपको वो चीज़ विचित्र लगती है तो वहाँ पर आश्चर्य आपके मन में उत्पन्न होगा और आप फिर उस चीज़ को जानने की कोशिश करेंगे जिज्ञासा मूल प्रवृत्ति के माध्यम से।
भय से पलायन होता है, घृणा से निवृत्ति होता है, होती है साथियों। यहाँ चौथा विकल्प आपके दूसरे क्वेश्चन में सही है। प्रश्न नंबर तीन पे आते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपके है, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? पहला विकल्प है दल या समूह में रहने की, दूसरा है अनुकरण करने की, तीसरा है प्रश्न करने की और चौथा है खेलने की। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए क्योंकि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे ही जाएंगे कि कौन सी विशेषता किशोरावस्था की, शैशवावस्था की, बाल्यावस्था की, पूर्व किशोरावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, पूर्व शैशवावस्था, इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे कि इनकी विशेषता कौन सी नहीं है। तो पूर्व बाल्यावस्था में बालक प्रश्न भी करता है, खेलता भी है, अनुकरण भी करता है, लेकिन दल या समूह में रहना पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं मानी जाएगी क्योंकि ये मध्य या उत्तर बाल्यावस्था की विशेषताओं में आती है। विकल्प नंबर आपका एक सही है, दल या समूह में रहने की अवस्था पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। थर्ड प्रश्न में प्रथम विकल्प बिल्कुल राइट रहेगा। प्रश्न नंबर चार पे आते हैं। चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? पहला निश्चित प्रतिमान का सिद्धांत, दूसरा है विशिष्ट से सामान्य अनुक्रियाओं की ओर बढ़ने का सिद्धांत, तीसरा है समन्वय का सिद्धांत और चौथा है निरंतरता का सिद्धांत। तो विकास के सिद्धांतों की बात करें तो निश्चित प्रतिमान का सिद्धांत ये भी विकास के सिद्धांतों में आता है, समन्वय का सिद्धांत भी विकास के सिद्धांतों में आता है, निरंतरता का लगातार चलने वाली प्रक्रिया है ये सिद्धांत भी विकास के सिद्धांतों में आता है। लेकिन विशिष्ट से सामान्य अनुक्रियाओं की ओर बढ़ना ये विकास के सिद्धांतों में नहीं आता है साथियों, क्योंकि सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ा जाता है, न कि विशिष्ट से सामान्य की ओर। इसलिए आपका जो दूसरा विकल्प है ये विकास के सिद्धांतों के अंतर्गत नहीं आएगा। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न नंबर चार में। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पाँच की ओर। पांचवा क्वेश्चन है, अच्छे से समझिएगा। अपने शिष्य के संवेगात्मक विकास के लिए एक अध्यापक को चाहिए कि वह उसके भाई बहन व माता पिता का स्थान हड़पने की कोशिश न करे, अपने शिष्य के प्रति प्रेम विकसित करें, शिष्य की शरारतों के प्रति भी प्रेम का रवैया अपनाएं, जो छात्र शरारत करते हैं उनके साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार किया जाए। तो जैसे मान लीजिए आप खुद टीचर बनने जा रहे हैं तो आपके जो छात्र रहेंगे उनका संवेगात्मक विकास करना है, इनमें से कौन सा विकल्प सबसे बेहतर रहेगा? पांचवें प्रश्न में राइट आंसर बताइएगा। पांचवें क्वेश्चन में आपका जो राइट आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर दो, अपने शिष्य के प्रति प्रेम विकसित करें। ये सबसे बेस्ट आंसर है साथियों, क्योंकि प्रेम विकसित करें करोगे तो उनके उसके मन में और जो अलग अलग प्रकार की धारणाएं हैं नकारात्मक, वो बाहर निकल जाएगी। दूसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर पाँच में। बात करते हैं प्रश्न नंबर छः की।
छठा क्वेश्चन है, रोर्शाक व्यक्तित्व परीक्षण में कितने कार्डों पर विभिन्न रंग है? तीन, पाँच, दो और दस। तो साथियों रोर्शाक स्याही धब्बा परीक्षण हरमन रोर्शाक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। इसमें कुल कार्डों की संख्या थी दस। व्यक्तित्व मापन की ये प्रक्षेपी विधियों में आती है। किसमें आती है? प्रक्षेपी विधियों में, जिसमें अचेतन मन के आधार पर अध्ययन किया जाता है। ये जो दस कार्ड है, इन दस कार्डों में देखिए पांच कार्ड तो बिल्कुल काले हैं, ठीक है, पांच कार्ड किससे हैं? बिल्कुल काले। दो कार्ड है जिन पर जो काले भी है और सफेद भी है, काले प्लस सफेद। और यहाँ पर जो तीन कार्ड होते हैं, ये तीन कार्ड यहाँ पर आपके विभिन्न रंगों से रंगे होते हैं। कितने होते हैं विभिन्न रंगों से रंगे? तीन कार्ड। अर्थात यहाँ पर विभिन्न रंगों से रंगे कार्डों की संख्या पूछी है, तो फिर तीन कार्ड वाला जो प्रथम विकल्प है वो ही आपका राइट आंसर रहेगा साथियों प्रश्न संख्या छह में। प्रश्न संख्या सात पे आते हैं। हार्वर्ड गार्डनर का कहना है कि कई प्रकार की बुद्धि या दिमाग के फ्रेम होते हैं, उसके द्वारा सुझाई गई बुद्धि की श्रेणी में कौन सी है? विश्लेषणात्मक बुद्धि, रचनात्मक बुद्धि, प्रकृतिवादी बुद्धि और व्यावहारिक बुद्धि। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए आप। सातवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, गार्डनर के अनुसार इन्होंने जो बुद्धि के अनेक प्रकार बताए हैं उनमें देखो विश्लेषणात्मक बुद्धि नहीं बताई है, ना ही रचनात्मक बुद्धि बताई है, ना ही व्यवहारिक बुद्धि बताई है, बल्कि इन्होंने प्रकृतिवादी बुद्धि का उल्लेख किया है। देखिए जो विश्लेषणात्मक, रचनात्मक और व्यवहारिक, ये तीनों जो प्रकार है बुद्धि के, ये गार्डनर के द्वारा नहीं बताया गया है, जबकि बल्कि स्टर्नबर्ग के द्वारा बताए गए हैं। यहाँ पर आपका जो थर्ड विकल्प है वो ही सही रहेगा प्रश्न संख्या सात में। आगे बात करते हैं प्रश्न संख्या आठ की। आठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रभुत्ववादी अनुदेशनात्मक आव्यूह का प्रकार नहीं है? योजना विधि, व्याख्यान विधि, अनुवर्ग शिक्षण और पाठ प्रदर्शन। तो प्रभुत्ववादी अनुदेशनात्मक आव्यूह या विधि में कौन सा नहीं आएगा? प्रश्न संख्या आठ का सही आंसर बताओ। आठवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो रहेगा योजना विधि। क्यों? क्योंकि योजना विधि प्रभुत्ववादी अनुदेशनात्मक में न आकर के जनतांत्रिक या लोकतांत्रिक विधि में आती है। जनतांत्रिक या लोकतांत्रिक विधि के अंतर्गत इसको सम्मिलित किया जाता है। बाकी जो व्याख्यान है, अनुवर्ग है, पाठ प्रदर्शन है, इन तीनों को तो प्रभुत्ववादी अनुदेशनात्मक विधि में रखा जाएगा। प्रश्न संख्या आठ में एक सही है क्योंकि योजना विधि में छात्र खुद करके सीखते हैं। प्रश्न नंबर नौ पे आते हैं। नौवां क्वेश्चन, सार्थक शाब्दिक अधिगम व धारण किस प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य है? सूचना प्रक्रम प्रतिमान, सहकारी अधिगम प्रतिमान, वैज्ञानिक परीक्षा प्रतिमान, उन्नत संगठक प्रतिमान। तो सार्थक शाब्दिक अधिगम और उदाहरण का नाम सभी ने सुन रखा होगा। देखिए इसका जो संबंध है, इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो रहेगा उन्नत संगठक प्रतिमान से। जो सार्थक शाब्दिक अधिगम है ये डेविड आसुबेल के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। किसके द्वारा? डेविड आसुबेल के। विकल्प नंबर आपका चार सही है नौवें क्वेश्चन में। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर दस की। तो साथियों आपके दसवां क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, तो चलिए बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर दस है आपके, निम्न में से कौन सा मुद्रित सामग्री का एक प्रकार नहीं है? इंसाइक्लोपीडिया, बुलेटिन, अनुशिक्षकीय और कैटलॉग। देखिए मुद्रित सामग्री, मुद्रित का मतलब होता है प्रिंटेड, जो छपी हुई सामग्री होती है उन सभी प्रकारों को हम मुद्रित सामग्री में रखते हैं। इंसाइक्लोपीडिया एक मुद्रित सामग्री का उदाहरण है, बुलेटिन एक मुद्रित सामग्री का उदाहरण है, कैटलॉग एक मुद्रित सामग्री का उदाहरण है। लेकिन साथियों जो अनुशिक्षकीय होती है ये मुद्रित सामग्री के अंतर्गत नहीं आती है, बल्कि ये मुद्रित के अमुद्रित सामग्री के अंतर्गत इसको रखा जाता है। विकल्प नंबर तीन सही है आपके प्रश्न संख्या दस में। आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की। ग्यारहवा क्वेश्चन है आपके, ये देखिएगा, ठोस वस्तुओं पर आधारित मानसिक संक्रिया के परिणाम स्वरूप समस्या समाधान पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की कौन सी अवस्था को प्रदर्शित करता है? संवेदी पेशी अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, प्रासंक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो जीन पियाजे के द्वारा जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया गया है, इसमें इन्होंने ये जो चार अवस्थाएं बताई है, इन चार अवस्थाओं में से वो अवस्था कौन सी है जो ठोस वस्तुओं पर आधारित मानसिक संक्रिया करके उसका जो हल निकालती है, समस्या का समाधान करती है। तो ठोस वस्तुओं का तात्पर्य लिया जाता है मूर्त से, ठीक है। अतः ये जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है सात से ग्यारह वर्ष वाली, इसके अंतर्गत इसको रखा जाएगा। तीसरी अवस्था होती है ये संज्ञानात्मक विकास की, जबकि पहली अवस्था संवेदी पेशीय है, दूसरी अवस्था प्रासंक्रियात्मक है, तीसरी मूर्त और चौथी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होती है। यहाँ पर आपका सेकंड विकल्प सही रहेगा ग्यारहवें प्रश्न में। प्रश्न नंबर बारह देखते हैं साथियों। प्रश्न नंबर बारह है, अधिगम के विभिन्न सिद्धांत व्याख्या करते हैं, अधिगम के उत्पन्न एवं व्यक्त होने की व्याख्या करते हैं, कौशल अधिगम में बुद्धि के योगदान की प्रक्रिया की व्याख्या करते हैं, संज्ञानात्मक अधिगम में व्यक्तित्व की भूमिका की व्याख्या करते हैं, या अधिगम घटित होने में अभिप्रेरणा के महत्व की व्याख्या करते हैं।
प्रश्न नंबर बारह में राइट आंसर बताइए, सोच समझकर इस प्रश्न का आंसर दीजिए। बहुत ही अच्छा शानदार क्वेश्चन है, एग्जाम में आने लायक। देखिए प्रश्न नंबर बारह में जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका प्रथम विकल्प। जो अधिगम के अलग-अलग सिद्धांत दिए गए हैं, व्यवहारवादी, क्षेत्रवादी, गेस्टाल्टवादी, अलग-अलग प्रकार के, तो ये जो विभिन्न प्रकार के सिद्धांत है ये बताते हैं कि किस प्रकार अधिगम उत्पन्न होता है और अधिगम किस प्रकार से व्यक्त होता है। विकल्प नंबर एक सही है आपके प्रश्न नंबर बारह में। प्रश्न नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं साथियों। तेरहवां क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, निम्न में से कौन सा तरीका छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य हेतु उपयुक्त नहीं है? सद्भावनापूर्ण संबंधों पर बल देना, स्वस्थ पर्यावरण पर बल देना, प्रतियोगिता पर बल देना और उपयुक्त सभी। तेरहवें क्वेश्चन में जल्दी जल्दी में आंसर मत दीजिए, नहीं तो इसका आंसर है वो गलत कर दोगे आप, क्योंकि तेरहवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि कौन सा तरीका छात्रों का जो मानसिक विकास है उसको स्वस्थ रखने हेतु उपयुक्त नहीं है। देखिए यदि आप सद्भावनापूर्ण संबंधों पर बल दोगे तो उनका मानसिक विकास है, जो मानसिक स्वास्थ्य है वो बिल्कुल अच्छा होगा। स्वस्थ पर्यावरण पर बल दोगे तो भी बिल्कुल उनका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। लेकिन साथियों प्रतियोगिता पर बल देना मानसिक स्वास्थ्य के विपरीत माना जाता है, मानसिक स्वास्थ्य के विपरीत माना जाता है प्रतियोगिता पर बल देना। उपयुक्त सभी इसलिए नहीं रहेगा। आपका जो थर्ड विकल्प है वही राइट आंसर रहेगा प्रश्न संख्या तेरह में। ये मानसिक स्वास्थ्य हेतु उपयुक्त नहीं माना जाता है। प्रश्न नंबर चौदह पे आते हैं। चौदहवां क्वेश्चन आपके पूछ रहा है, निम्न में से कौन सी सर्जनात्मकता की प्रमुख विशेषता नहीं है? पहला विकल्प है रूपांतरण की योग्यता, दूसरा है किसी परिस्थिति के प्रति विशेष सांवेगिक प्रतिक्रिया व्यक्त करना, तीसरा है किसी अवधारणा को पुनर्परिभाषित करने की योग्यता और चौथा है केंद्राभिमुख उत्पादन की योग्यता। तो यहाँ पर देखिए सर्जनात्मकता जिसका संबंध अपसारी चिंतन से लिया जाता है। सर्जनात्मकता का मतलब क्या होता है? किसी भी नवीन कार्य को करना, नया उत्पादन करना, कुछ अलग करना, समस्या समाधान को कुछ विशिष्ट तरीके से करना, ठीक है। तो सर्जनात्मकता की विशेषताओं में रूपांतरण की योग्यता आती है। कोई भी अवधारणा है यदि पुनर्परिभाषित, दोबारा परिभाषित नए तरीके से करते हो वो भी सर्जनात्मकता में आएगा। केंद्राभिमुख, केंद्र से हटकर यदि आप उत्पादन करते हो, सामान्य तौर पर जो सब करते हैं उससे अलग, तो वो भी सर्जनात्मकता की प्रमुख विशेषता है। लेकिन किसी परिस्थिति के प्रति विशेष सांवेगिक प्रतिक्रिया व्यक्त करना, ये कोई सर्जनात्मकता की विशेषता नहीं है साथियों, क्योंकि कोई भी परिस्थिति है सांवेगिक प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहे हो उसके प्रति, तो ये तो संवेगात्मक बुद्धि से संबंध हो गया है उसका। तो विकल्प नंबर आपका दो बिल्कुल राइट आंसर है प्रश्न नंबर चौदह में। आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की, तो चलिए देख लेते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह को। पंद्रहवा क्वेश्चन, निम्न में से आत्मसंप्रत्यय की कौन सी विशेषता महत्वपूर्ण नहीं है? पहला, आत्मसंप्रत्यय व्यवस्थित प्रक्रिया है। दूसरा, आत्मसंप्रत्यय विशिष्ट लक्ष्य है। तीसरा है आत्मसंप्रत्यय बहुआयामी है। और चौथा है आत्मसंप्रत्यय स्थायी है। तो देखिए, आत्मसंप्रत्यय के बारे में सभी जानते हैं। आत्मसंप्रत्यय की विशेषताओं में अगर हम देखें तो इनमें से कौन सी विशेषता महत्वपूर्ण नहीं मानी जाएगी? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ आप। पंद्रहवें क्वेश्चन में सही आंसर है आपके आत्मसंप्रत्यय स्थायी है। ये आत्मसंप्रत्यय की महत्वपूर्ण विशेषता नहीं मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि आत्मसंप्रत्यय बदलता रहता है। एक ऐसा नहीं है कि ये जीवन भर स्थायी रहेगा, बल्कि इसमें बदलाव आते रहते हैं साथियों। इसलिए आपका जो चौथा विकल्प है यही आपका राइट आंसर रहेगा, बल्कि इसको व्यवस्थित प्रक्रिया, विशिष्ट लक्ष्य और बहुआयामी माना जाता है। ओनली फोर्थ विकल्प ही राइट आंसर है प्रश्न संख्या पंद्रह में। प्रश्न संख्या सोलह पे आते हैं। सोलहवां क्वेश्चन है, प्रेरणा प्रबलन हास सिद्धांत के प्रवर्तक है C L Hull, Sigmund Freud, Abraham Maslow और इनमें से कोई नहीं। तो प्रेरणा प्रबलन हास सिद्धांत का नाम सभी ने सुन रखा होगा। मैस्लो के द्वारा आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत दिया गया था, सिगमंड फ्रायड के द्वारा मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया गया था और प्रेरणा प्रबलन हास का सिद्धांत सी एल हल के द्वारा दिया गया था। विकल्प नंबर आपका एक सही है सोलहवें क्वेश्चन में। प्रश्न नंबर सत्रह पे आते हैं अब। सत्रहवां क्वेश्चन है आपके, अधिगम के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है। पहला, अधिगम पर परिपक्वता का प्रभाव नहीं पड़ता है। दूसरा, अभिप्रेरणा से अधिगम में वृद्धि होती है। तीसरा है, समस्या समाधान अधिगम का उच्चतम स्तर है। और चौथा है, अधिगम से व्यवहार में स्थायी परिवर्तन होता है। तो देखिए, अधिगम के संदर्भ में कौन सा इनमें से आपको गलत लग रहा है या फिर उपयुक्त नहीं लग रहा है। जो चौथा विकल्प है वो कह रहा है स्थायी परिवर्तन होता है अधिगम से, सही बात है, व्यवहार में स्थायी परिवर्तन आता है। समस्या समाधान अधिगम का उच्चतम स्तर माना जाता है और अभिप्रेरणा से अधिगम में वृद्धि भी होती है, किंतु अधिगम पर परिपक्वता का प्रभाव पड़े सॉरी नहीं पड़ता है, ये गलत है, क्योंकि परिपक्वता भी अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। कौन सा कारक है? व्यक्तिगत कारक में इसको रखा जाता है साथियों। जो कारक अधिगम को प्रभावित करते हैं उनमें एक कारक है परिपक्वता, जो कि व्यक्तिगत कारकों के अंतर्गत आता है। विकल्प नंबर एक सही है प्रश्न नंबर सत्रह में। प्रश्न नंबर अट्ठारह पे आते हैं। अठारहवां क्वेश्चन है, मानसिक अवधारणा का विकास जिस मनोवैज्ञानिक ने किया है वह है स्टर्न, वेस्लर, बिने और टर्मन मानसिक आयु की अवधारणा का विकास होना चाहिए। मानसिक आयु की अवधारणा का विकास जिस वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक ने किया है, तो मानसिक आयु का अवधारणा किसने दी थी? प्रश्न नंबर 18 में राइट आंसर। देखिए मानसिक आयु की जो अवधारणा है वो बिने के द्वारा सन 1908 में सबसे पहले बताई गई थी। विकल्प नंबर तीन सही है। यहाँ पर देखिए अल्फ्रेड बिने ने 1905 में बुद्धि का एक तत्व का सिद्धांत भी प्रस्तुत किया था। थर्ड विकल्प आपका बिल्कुल सही है। प्रश्न संख्या 18 में। प्रश्न संख्या 19 पे आते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन है, ज्ञान रचनात्मकता सिद्धांत आधारित शिक्षण का आधार है। करके सीखना, अध्यापक से सुनना, अध्यापक कथित विषय वस्तु को दोहराना और अध्यापक तथा शिक्षार्थी के संबंध। उन्नीसवें क्वेश्चन में सही विकल्प का चयन करो। देखिए आपके प्रश्न संख्या 19 में जो राइट आंसर है, एक बार उसको सोच समझ लीजिए फिर आंसर दीजिए। जो ज्ञान रचनात्मकता सिद्धांत है, रचनात्मकता का मतलब क्या होता है? निर्माण करना। तो करके सीखने में ही बालक ज्ञान का रच, ज्ञान की रचना करता है। रचनात्मकता सिद्धांत का पालन किसमें हो रहा है? करके सीखने में, क्योंकि बालक करके सीख रहा है तो ज्ञान का निर्माण स्वयं करता है उसके अंतर्गत। विकल्प नंबर एक सही रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन में। अब आज का अंतिम और बीसवां क्वेश्चन, लेकिन वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक छोटा सा लाइक आप हमें दे सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं कर रखा है और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो साथियों सब्सक्राइब करके मोटिवेशन दीजिए, और पहले से ही कर रखा है सब्सक्राइब तो इसके लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद देता हूं आपको। प्रश्न नंबर 20 और आज का अंतिम क्वेश्चन, लेकिन वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा, कितने क्वेश्चन सही हुए हैं ये भी हमें जरूर बताएं। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? जीवन समायोजन की विशिष्ट क्रिया है, समायोजन वैयक्तिक क्रिया है, समायोजन वह प्रक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति मनोवैज्ञानिक अथवा शारीरिक संतुलन बनाए रखने का प्रयत्न करता है और समायोजन शिक्षा से जुड़ा होता है। देखिए सत्य कथन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सबसे बेस्ट जो कथन लग रहा है आपको वो है तीसरा विकल्प। समायोजन वह प्रक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति मनोवैज्ञानिक अथवा शारीरिक संतुलन बनाए रखने का प्रयत्न करता है, चाहे मनोवैज्ञानिक संतुलन हो या शारीरिक संतुलन हो, उसको सही रूप से बनाए रखने का प्रयत्न करता है, इसलिए थर्ड विकल्प सही है। दूसरा तो क्यों गलत है? क्योंकि वैयक्तिक प्रक्रिया नहीं माना जाएगा, द्विध्रुवीय प्रक्रिया इसको माना जाता है साथियों। तो आज के ये 20 क्वेश्चन हमने देखे हैं। किसी प्रश्न पर आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें सूचित कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।